हेलो गाइज, वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल, तो आई होप आल अफ यू आ डूइग फाइन, आप सभी ठीक होंगे, तो आज की इस वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हमारा जो होंडा सीटी है, इसमें तो फोल्डिंग मिरर्स है, मतलब कि अंदर से जो बटन से खोलता है, बंद होता है, पर ये अटो फोल्डिंग नहीं है, मतलब जो होता है कि लॉक करने से मिरर अटोमेटिकली फोल्ड हो जाता है, वो नहीं होता है, तो ये कभी-कभी प्रॉबलम हो जाता है कि शायद कुछ टाइट परकिंग में हमने गारी लगा दिए, फिर हम गारी से निकल गए, फिर कुछ दूर जाने के बाद याद आया अच्छा, फिर तो मिरर खोला रहा गया, तो होता क्या है कि जब लोग यहां से पास करते, टाइट पारकिंग में, तो ये मिरर को पीछे कर देता है, या फिर मिरर को धकके देके बंद कर द तो इसको बंद करने के लिए फिर से चाबी घुमाओ, इगनिशन में लाओ, फिर इस बटन को दबाया, तो जाके बंद हुआ, तो हमने तो इसके लिए एक module order कर दिये है, कर दिये थे, वो आ गया है, तो हमारा कोई भी video sponsored नहीं है, हमने बहुत research करके, फिर item को choose किया, और आप लोग को बता रहे, ताकि आप लोग जान सके कि worth it, मानी में, मतलब पैसे, ठीक ठक पैसे में, कौन सा चीज लेना चाहिए, ताकि वो काम भी अच्छा क करें, और ज्यादा पैसा भी ना खरचो, ठीक है, तो link तो आपको description में मिल जाएगा, product का, तो चलो unbox कर लेते हैं, फिर आपको दिखा देंगे कि कैसे install करना है, पूरा step by step, यहाँ पे हमारा package आ गया है, अब देख सकते हैं, इसका कुछ 1500 लिए है हमसे, ठीक है, तो इसको ख दिखता है हमारा जो module हमने order किये थे, folding mirror, तो इसको खोल के देखता है, यह के image से है, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो relay है, वो दिया गया है, और यहाँ पे wearing harness दिया गया है सब, इसका कि अब देख सकते है, और इसको दिखता है, यह वाला है हमारा असली relay जो है, तो चलो, अभी installation का process दिखा जिते हैं, कोई manual नहीं है इसके साथ, कि कैसे लगाना है, तो हमको यह दो scotch lock लाएगा, यह module के साथ यह नहीं आता है, आप कोई भी सामने वाले दुकान में जाके बोल सकते हो, कि scotch lock दे दो, अगर scotch lock क्या होता है उन लोग को नहीं पता, तो ऐसे समझा उनको कि एक clip दे दो, जिससे दोनों तार को एक साथ connect कर सके, ऐसे समझा दो, और यह 4.8 mm का टार्मिनल, ठीक है, यह एक ही लएगा, तो चलो, इसको अभी दिखाते हैं कि कैसे install करना है, ओ बाइदावे, यहाँ पे देखो, अभी एक गंटा बारिस हुआ है, ऐस बोल रहा है कि बहुत सारा बारिस होने वाला है, अगर बारिस होता है, तो पता नहीं यहाँ का क्या हाल होगा, अगर आपका contact में कोई नाओ है, या कुछ है, तो हम कोई भी एक गारी के बदले, एक नाओ या शीप कुछ भी आप देदो, हम ले लेंगे, ठीक है, तीनों ग कुछ चीज भुसा के, ऐसे इसको, अगर हम थोड़ा सा प्रेस करेंगे, तो यह खोल जाएगा, ठीक है, तो इसको ऐसे निकाल लेंगे पहले, ठीक है, यह निकल गया, अभी आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर एक ठो नाट है, ठीक है, इस नाट को भी खोल लेंगे, एक ठ तो रेंज से, ठोड़े यह नट खुल गया है, तो अभी इसको धीरे से ऐसे बाहर के तरफ पुल करेंगे, देखो, यह निकल गया, असानी से, ठीक है, और इस साइड भी थोड़ा सा ऐसे, यहाँ से पूल करेंगे, तो यह आसानी से खोल जाता है, ठीक है, और यहाँ पे जो प्लग है, इस प्लग को यहाँ से ऐसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे, और ऐसे खीचेंगे, तो यह खोल गया, और यह वाला ऐसे धीरे से खीचेंगे, यह भी खोल गया है तो यह है हमारा वैरिंग फर यहाँ पर देख सकते हैं यहां पर 14 ओर ानलोक हैं और पाओर सप्लाई जो लगता है तो 12 आफ टोड़ा से खोपर को निकाल लेंगे फिर हम लोग इसमें ऐसे तो यह टर्मिनल में ऐसे इसको बिठा के फिर एक ठो प्लायर्ज से इसको ऐसे दबा देंगे अच्छी तरह से ठीक है तो ये कुछ ऐसा दिखेगा ठीक है तो अभी जो है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे स्वीच है ठीक है हमारा मिरर का कॉंट्रोल करने वाला स्वीच तो अभी अगर हम यहाँ से थोड़ा सा हाथ को अंदर घुसाए तो यहाँ पे एक ठो ऐसा कनेक्टर मिलेगा हम लोग को ठीक है तो यह connector आप देख सकते कि ऐसे लगाया गया है ठीक है मतलब यहाँ पर एक थो लॉक है यहाँ पर एक थो लॉक है तो इस लॉक को अगर हम प्रेस करके निकालेंगे तो यह आसानी से निकल जाता है तो यहाँ पर हम लोग फील करेंगे कि कहां लॉक है जब हात में लगे वह तो उसको धीरे से दबाके ऐसे खीचेंगे देखो यह निकल गया है ठीक है तो हमारा जो यह वाइरिंग हरने से यहाँ पे सिर्फ कपलर टू कपलर ऐसे इसको अंदर घुसा देना है ठीक है यह हो गया है फिर हमारा यह वाला जो कनेक्टर है यह वाला वही पर चला चलो यह लग गया एक बार देख लो कैसे दिखता है चलो यह मॉडूल को हम अभी यहां पर हर्नेस से लगा देंगे बस ऐसे ठीक है तो यह लग चुका है तो अभी हमारे पास जो यह ब्लू वैर और यह वाइट वैर है तो इसको हमको यहां पर जो आप देख सकते हैं इस हर्नेस में जो वैरिंग है इस वैरिंग से हमको लगाना है तो हमने क्या किये यहाँ पे जो टेप रहता है अपना टेप को थोड़ा सा हटा लिये है तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक यलो वायर है और एक वाइट वायर है तो इन दोनों को हम थोड़ा सा पहार की तरफ निकाल लेंगे ठीक है और यहाँ पे एक वाइट वैर है पहले यलो से काम कर लेते हैं फिर वाइट को लगाएंगे तो यहाँ पे हमने अभी अब देखो यहाँ पे जो यलो वैर है इस यलो वैर में हम लोग अपना एक स्कॉच क्लिप को ऐसे गुसा देंगे फिर इसके अंदर जो अपना वाइट और वाइत वायर को डाल देंगे। ठीक फिर अपना वाइत वायर डालने के बाद हम लोग यह स्कवाच लोक को ऐसे प्रेस कर देंगेUM ठीक है कि अब देख सकते हो कि अंदर में जाके लाग हो गया ओठीक हैं अभी हम अपना को भी लोग कर देते हैं फिर अपना जो यह वाइट है मतलब यह वाइट एक है यह वाइट जो एकदम नेरो वहाव है इस पर भी एक स्कॉच लोग लगा देंगे तो यहां पर स्कॉच लोग को लगा देंगे ठीक है यहां पे स्कॉच लोक लगाएंगे फिर अपना जो यहां पे ब्लू वैर है अपना इस ब्लू वैर को और एक फूल में गुसा देंगे ऐसे ठीक है फिर इस स्कॉच लोक को भी हम अपने प्लायर से प्लेस कर देंगे अ स्कॉल वैर कर दो है कि अचैसर के अढ़ान विद्वम्मपार है और अब जो पावर रेल की बात अता है तो हमने यहां whirring एक टर्मिनल से connect कर दिये थे, ठीक, तो ये टर्मिनल हमको, यहाँ पर जो हमारा fuse box है, ठीक है, इस fuse box में आप देख सकते हैं, 40 A का fuse है, ठीक है, ठीक 40 A के उपर जो, ठीक 40 A के उपर जो प्लेस है, यहाँ पर, यहाँ पर टर्मिनल दिखेगा आप लोगों को, उस टर्मिनल के अंदर इसको फिट कर देना है, एसे, चलो एक बार चेक कर लेते हैं, कि यह काम कर रहा है की नहीं, अब हमारे पास यह चाबी है, ठीक है, यह चाबी से अगर अब गारी को लॉक करते हैं, यह देखो, बंद होने लगाए ठीक है ये दोनों ही बंद हो गया है तो अब हैं हम पंड़ी करें बंद हो एक बार इसले करें हुआ है एक रिचाएं हैँ और एक बार यह सर जो और काज चेक आउट करा देते हैं कि ये काम कर रहे है की नहीं यह देखो, यह भी साही तरीके से काम कर रहा है, ठीक है, उस साइड, तो ठीक है, तो अभी वैर को थोड़ा, मैनेज करके इसको लगा देते हैं, ठीक है, अभी हम अपना यह जो हरनेस है, इसको लगा देंगे, तो पहले यहाँ पे क्लिप को लगा दिये, फिर यहाँ का जो कनेक्टर खुले थे, इस कनेक्टर को भी यहाँ लगा देंगे, फिर यहाँ पे ऐसे इसको स्लाइट करके, यह बहुत ही आसान है सिर्फ स्लाइट करके लगा देना है जैसे खुले थे ठीक वैसे ही इसको लगा देना है ठीक है तो यह देखो हमारा काम जो है कॉंप्लीट हो चुका है एक बार फिर से दिखा देते देखो यह वाला हमारा लॉक के अंदर कोई नहीं बैठा है तो चलो लॉक करके देखते हैं लॉक किया यह देखो अपना मिरर फिर अगर आम अनलॉक करें यह देखो खोल गया है ठीक है तो फिर चलो that being done we are at the end of today's video तो I hope यह वीडियो आपको informative लगा है अगर कोई भी question है कि कैसे यह wiring करना है कैसे find करें कि कौन सा वायर किसके लिए है तो नीचे comment करो यह वीडियो करने में बहुत मेहनाच जाता है हमारा क्यूंकि हम बहुत research करते हैं कि कौन सा ठीक रहेगा कौन सा अच्छा है market tested है कौन सा यह सब चीजों को देखके फिर recommend करते हमने यह card class से लिए थे online है यह लोग ठीक है तो यह sponsored नहीं है कोई हमको sponsor नहीं किया है हम को ऐसे ही अच्छा लगा इसलिए हम लोग इसलिए हमने आपको यह recommend करते है ठीक है तो यह बहुत ही एक काम की च गार है गारी छोड़के तो हमको चाहिए था कि यह automatic close हो जाए ठीक है तो चलो यह तो हो गया life hack हो गया था life hack हो गया तो यह इतना सारा मैनत करते हैं मतलब पारने की कोशिश करते हैं आप लोग तक वीडियोस पहुचाने की कोशिश करते हैं कि अच्छा क्या रहता है या कैसे पूरा process दिखाने की कोशिश करते हैं सिर्फ एक like कर दो कुछ भी comment हो कुछ भी comment कर दो बस एक subscribe भी कर देना अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है अगर आपको लगता है कि कुछ हेल्प हो रहा है आप लोग का तो चैनल को subscribe कर दो तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए देख क्यार बारिश का मोसा में जो भी कोलकाता में थोड़ा सा देख के चलो तो बहुत ही ज्य अगर पानी पर गिरा हो तो वह चीज ध्यान में रखते हुए चलना रास्ते पर अब सभी का तो काम है रास्ते पर जाना है ऑफिस जाना है पर साफदानी से करो चलो लेट बिंग से बाई बाई टेक क्यार मिलते आगले वीडियो हो बाई आगर वीजा मिल्क मैं घ्याना वोफिते जाना है झाल झाल